नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में तेईस परियोजनाओं पर जल्द शुरू होगा काम। Bihar के लिट्टी चोखा ने देश में दिखाया अपना जलवा। अगले महीने से शुरू होगा तीसरे और चौथे चरण का जमीन सर्वे। Gandhi Maidan में बारह विभागों की निकलेगी झांकियां। सरफराज खान को नजरअंदाज करने पर वेंकटेश प्रसाद ने कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Gandhi Maidan में बारह विभागों की निकलेगी झांकियां। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस के मौके पर पटना के Gandhi Maidan में विभिन्न सरकारी विभागों के द्वारा अलग अलग विषयों पर झांकी निकाली जाएगी। बता दें कि इस बार कुल बारह विभाग के द्वारा अपनी झांकियों का प्रदर्शन किया जाएगा, जिसमें उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान से Bihar में उद्योग के माध्यम से उद्यमिता को बढ़ावा, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग से शराबबंदी, महिला एवं बाल विकास निगम से कामकाजी महिलाओं के लिए पालना घर, पंचायती राज विभाग से सशक्त पंचायत समृद्ध गांव, जल संसाधन विभाग से गंगा जल आपूर्ति योजना, कृषि निदेशालय से कृषि यंत्र बैंक, कला संस्कृति एवं युवा विभाग की ओर से खेल रहा है Bihar, खिल रहा है Bihar, पर्यटन निदेशालय से ओढ़नी डैम बांका, श्रम संसाधन विभाग से आर्थिक हल युवाओं को बल, निदेशक सह राज्य अग्निशमन पदाधिकारी का कार्यालय से अग्नि से सुरक्षा, जानमाल की रक्षा, जीविका की ओर से उद्यमिता से आत्मनिर्भरता, Bihar शिक्षा परियोजना परिषद से अपनी तो पाठशाला मस्ती की पाठशाला विषय पर झांकी आयोजित किया जाएगा। विशेष सर्वेक्षण कर्मियों की हड़ताल, विभाग ने की कार्य पर वापस लौटने की अपील। Bihar में बीते 10 जनवरी से राज्य के 20 जिलों के नवासी अंचलों के 208 शिविर में कार्यरत दो हज़ार सात सौ उनतीस विशेष सर्वेक्षण अमीन, दो सौ बेरासी कानूनगो एवं एक सौ चौसठ विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों द्वारा अपनी मांगों और वेतन वृद्धि को लेकर हड़ताल किया जा रहा है, जिसे लेकर राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के सचिव जयसिंह द्वारा हड़ताल पर गए कर्मियों के प्रतिनिधियों से बातचीत की और उन्हें इस बात से अवगत कराया कि उनके द्वारा किए गए हड़ताल से विशेष सर्वेक्षण जैसे महत्वपूर्ण कार्य बाधित हो रहे हैं, जो पूरी तरह से गलत है और इसलिए आपको दंडित भी किया जा सकता है। इसके साथ ही विभाग के द्वारा अपील की गई कि वे सभी जल्द से जल्द हड़ताल खत्म कर अपने कार्य पर वापस लौट आए। Bihar के लिट्टी चोखा ने देश में दिखाया अपना जलवा। कर्नाटक के धारवाड़ में आयोजित 26वें राष्ट्रीय यूथ फेस्टिवल में नवादा के लाल लव कुमार ने पूरे Bihar का नाम रोशन करते हुए Bihar के स्वादिष्ट व्यंजन लिट्टी चोखा को पूरे देश में दूसरा स्थान दिलवाया। दरअसल कर्नाटक के धारवाड़ में विभिन्न प्रकार के युवा कार्यक्रम जैसे youth summit, youth food festival, youth adventure, folk dance, folk song जैसे कार्यक्रम आयोजित किए गए थे, जिसमें Bihar की ओर से गए फूड टीम के प्रमुख नवादा के लाल लव कुमार के द्वारा Bihar के व्यंजन लिट्टी चोखा का प्रदर्शन किया गया था, जिसे पूरे देश में दूसरा स्थान दिया गया। वहीं इस लिस्ट में पहले नंबर पर जम्मू कश्मीर रहा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar से गई टीम में लव कुमार के अलावा जहानाबाद से राहुल, सासाराम से काजल, पटना से सोनू, राहुल, ऋतिक एवं मनु भी शामिल थे।
Bihar में 23 परियोजनाओं पर जल्द शुरू होगा काम। Bihar में नमामि गंगे के तहत 42 नई परियोजनाओं में से 1471 करोड़ रुपए की 23 परियोजना का कार्य जल्द ही शुरू होने वाला है। बता दें कि इन 23 परियोजनाओं की डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट यानी कि डीपीआर तैयार कर लिया गया है और फिलहाल इसमें से 326 करोड़ रुपए की सात परियोजना टेंडर की प्रक्रिया में है, जबकि बाकी बचे 16 परियोजना के डीपीआर को एसपीएमजी को मंजूरी के लिए भेजा गया है। वहीं बयालीस परियोजनाओं में से बचे उन्नीस परियोजना की डीपीआर तैयार करने की प्रक्रिया चल रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नमामि गंगे के तहत sewerage treatment plant, sewerage network, मलयुक्त गाद प्रबंधन और शवदाह गृह से जुड़ी बयालीस परियोजनाओं के कार्य को पूरा किया जाना है। अगले महीने से शुरू होगा तीसरे और चौथे चरण का जमीन सर्वे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के द्वारा अगले महीने में तीसरे और चौथे चरण का जमीन सर्वे कराने के लिए व्यापक कार्य योजना बनाई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल 20 जिलों में सर्वे का काम चल रहा है। मालूम हो कि यहाँ सर्वे कराने की जिम्मेदारी दो हजार सात सौ उनतीस विशेष सर्वेक्षण अमीन, दो सौ बेरासी कानूनगो और एक सौ चौसठ विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों को दिया गया है। वहीं तीसरे और चौथे चरण में यह सर्वे का काम तेरह जिलों के दो सौ पाँच अंचलों में करने की योजना है। इसके साथ ही विभाग के द्वारा जमीन सर्वेक्षण में जुटे कर्मचारियों के वेतन वृद्धि पर विचार करने के लिए भी राज्य सरकार से अनुरोध किया गया है। BPSC की Lecturer Assistant Professor भर्ती परीक्षा आंसर की पर इस दिन तक दर्ज करे आपत्ति। Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा Lecturer Assistant Professor भर्ती परीक्षा आंसर की पर आपत्ति दर्ज करने के लिए 19 जनवरी 2023 तक पोर्टल खोल दिया है। यानी कि अब अभ्यर्थी 19 जनवरी 2023 तक BPSC की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर अपनी आपत्ति जमा कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा Assistant Professor भर्ती की लिखित परीक्षा तेईस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को आयोजित की गई थी और Lecturer की परीक्षा 26 अक्टूबर 2022 को आयोजित की गई थी। वहीं BPSC के द्वारा इन दोनों परीक्षा की आंसर की 12 नवंबर और 13 नवंबर 2022 को जारी कर दी गई थी। सीएम की Samadhan yatra आज पहुंची बक्सर। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज अपनी Samadhan yatra के दौरान बक्सर पहुंचे, जहां उन्होंने कठार गांव के किसान विजय सिंह की दो बीघा में जैविक खाद से की गई केले की खेती का अवलोकन किया और उसके बाद चक्की के हिनवा गांव में सात निश्चय योजना के तहत किए गए तालाब के सौंदर्यीकरण कार्य का निरीक्षण किया। इसके बाद उन्होंने बक्सर की एमपी हाई स्कूल में जीविका दीदियों के साथ बैठक कर उनके द्वारा किए जा रहे कार्यों के बारे में जानकारी ली और कुछ देर बाद समाहरणालय के सभा कक्ष में अधिकारियों के साथ बैठक कर सरकार के द्वारा संचालित की जा रही योजना की समीक्षा की। Bihar का 2023-24 के बजट में इन मुद्दों पर रहेगा फोकस। Bihar के अगले वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट के लिए की जाने वाली तैयारियां अंतिम चरण में है। माना जा रहा है कि अगले वित्तीय वर्ष का बजट 2022-23 के चालू वित्तीय वर्ष की तुलना में काफी बड़ा हो सकता है। लगाए गए अनुमान के अनुसार बजट आकार में 10 से 15 प्रतिशत तक की वृद्धि होने की संभावना है।
अगर बजट आकार में 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है तो दो दशमलव छह शून्य लाख रुपए और अगर 15 प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है तो यह बढ़कर दो दशमलव सात दो लाख करोड़ रुपए तक हो सकती है। जानकारी के लिए बता दें कि दो हजार तेईस-चौबीस के वित्तीय बजट में रोजगार के साथ साथ कई मुद्दों पर चर्चा की जाएगी, जिसमें शिक्षा, स्वास्थ्य और कृषि जैसे मुद्दे भी शामिल होंगे। पटना डीएम ने की जाति आधारित गणना के प्रगति की समीक्षा। Bihar में जाति आधारित गणना के पहले चरण की शुरुआत हो चुकी है और अब तक इसके 75 प्रतिशत कार्य भी पूरे किए जा चुके हैं। इसी को लेकर बीते दिन पटना के डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह के द्वारा जाति आधारित गणना की समीक्षा बैठक की गई और स्थिति का जायजा लिया गया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि गणना के दौरान कोई भी घर गलती से भी छूटना नहीं चाहिए। सभी पर्यवेक्षक अपनी पूरी प्रगणक टीम के साथ प्रत्येक दिन अपनी आवंटित गणना क्षेत्र में उपस्थित रहेंगे। इसके साथ ही सभी संबंधित जिला स्तरीय पदाधिकारी अपने कर्मियों की उपस्थिति मॉनिटरिंग करते रहेंगे। वहीं वैसे कर्मी जो अनुपस्थित होते हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई कर प्रतिवेदन देंगे। सुधाकर सिंह पर हुई कार्रवाई से जेडीयू खुश। पूर्व कृषि मंत्री सुधाकर सिंह के द्वारा लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ बयानबाजी की जा रही थी, जिसे देखते हुए बीते दिन RJD की तरफ से सुधाकर सिंह पर कार्रवाई करते हुए नोटिस जारी कर पंद्रह दिनों में स्पष्टीकरण मांगा गया है। जारी किए गए नोटिस में सुधाकर सिंह पर आरोप लगाया गया है कि उन्होंने महागठबंधन धर्म का पालन नहीं किया और न ही पार्टी नेतृत्व के आदेश का पालन किया। वहीं अब जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता व एमएलसी नीरज कुमार के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि राजद के इस कार्रवाई से भाजपा की सारी योजना नाकाम साबित हो गई है। राजद नेतृत्व ने माना है कि सुधाकर सिंह ने अनुशासन तोड़ा है, इसलिए उनके खिलाफ राजद ने कार्रवाई की है। Mukesh sahini की वीआईपी में नीतीश कुमार की सेध। आगामी लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपनी पार्टी जेडीयू को मजबूत करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, जिसके तहत उन्होंने Mukesh sahini की विकासशील इंसान पार्टी के नेताओं, वीआईपी के प्रदेश महासचिव बाल मुकुंद चौहान और उनके सहयोगी को अपनी पार्टी जेडीयू में शामिल कर लिया है। बता दें कि इन नेताओं को जेडीयू के सदस्यता पटना स्थित जेडीयू कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा के द्वारा दिलाई गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल विकासशील इंसान पार्टी यानी कि वीआईपी किसी गठबंधन में शामिल नहीं है। शिक्षा मंत्री के खिलाफ बीजेपी का हल्ला बोल। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा रामचरितमानस को लेकर दिए गए विवादित बयान को लेकर बीजेपी उन पर लगातार हमलावर है। इसी कड़ी में एक ओर जहां बीजेपी नेता नागेंद्र कुमार उर्फ कौशल यादव के द्वारा शिक्षा मंत्री के खिलाफ आरा व्यवहार न्यायालय में परिवाद दायर कराई गई, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी कार्यकर्ताओं के द्वारा शहर के स्थानीय रमना मंदिर में सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा का पाठ कर सूबे के शिक्षा मंत्री को भगवान के द्वारा सद्बुद्धि देने की प्रार्थना की गई। इस दौरान बीजेपी जिला अध्यक्ष प्रेम रंजन चतुर्वेदी के द्वारा कहा गया है कि अगर सरकार ऐसे बड़बोले शिक्षा मंत्री का अविलंब बर्खास्त नहीं करती है तो बीजेपी सड़क से लेकर सदन तक चरणबद्ध आंदोलन चलाएगी और उन्हें माफी मांगने पर भी मजबूर कर देगी।
सुधाकर सिंह पर हुई कार्रवाई को लेकर ये बोले सिद्दीकी। RJD की ओर से सुधाकर सिंह पर कार्रवाई करते हुए उनके खिलाफ नोटिस जारी कर 15 दिन में जवाब मांगा गया है। वहीं अब इस बीच यह सवाल उठ रहा है कि अगर सुधाकर सिंह के द्वारा संतोषप्रद जवाब नहीं दिया गया तो RJD का अगला कदम क्या होगा। ऐसे ही सवालों को लेकर पार्टी के राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अब्दुल बारी सिद्दीकी के द्वारा कहा गया है कि हम लोग के हालिया कार्यकारिणी बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि महागठबंधन के किसी भी शीर्ष नेताओं के बारे में बोलने का हक बस लालू यादव और तेजस्वी यादव को है। ऐसे में सुधाकर सिंह के द्वारा बोली गई बातों से पार्टी को नुकसान हुआ है और अब उनसे पार्टी की ओर से पंद्रह दिन में जवाब मांगा गया है। अगर इस दौरान उनका जवाब संतोषप्रद नहीं होता है तो उनके खिलाफ लालू यादव के अनुसार ही निर्णय लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि यह नोटिस भी लालू यादव के अनुसार ही जारी किया गया है। सरफराज खान को नजरअंदाज करने पर वेंकटेश प्रसाद ने कही ये बात। सरफराज खान को आगामी टेस्ट सीरीज के लिए बीसीसीआई और चयनकर्ताओं के द्वारा नजरअंदाज करने पर भारतीय टीम के पूर्व तेज गेंदबाज वेंकटेश प्रसाद ने ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि तीन ब्लॉकबस्टर घरेलू सीजन के बावजूद टेस्ट टीम में उनका न होना न केवल सरफराज खान के लिए अनुचित है, बल्कि यह घरेलू क्रिकेट के लिए एक गाली है, जैसा कि इस मंच से कोई फर्क नहीं पड़ता और वह रन बनाने के लिए फिट है। जहां तक शरीर के वजन की बात है तो कई ऐसे हैं जिनका किलो अधिक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार टेस्ट मैचों की सीरीज की शुरुआत 9 फरवरी से होने वाली है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, बाबूलाल मरांडी, अजीमा फिरदौस, प्रिंस कुमार पीयूष, अमृत कुमार, कमलेश कुमार, असरफी मंडल, मोहम्मद नौशद राजा, नवल राज, कुलदीप कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, संजू रानी, नुन्नू गोलू कुमार, धनंजय कुमार राम। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपका Bihar का पसंदीदा व्यंजन कौन सा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।